हालो क्रेंट्स, लास्ट वीडियो में हमने देखा पाच प्रकार के शॉटकट मेथड होते हैं, तो उसके बारे में हम वन बाई वन डिसकस करेंगे, ओके, तो अगर आपका गिवन फंक्शन और गिवन इक्वेशन एफ अफ दी इंटु य इक्वेस टू कैपिटल एक्स पे होता है, तो उसका पर्टिकुलर सोलूशन निकालने के लिए आपने फॉर्मिला पड़ा है, पर्टिकुलर इंटीग्रल इस इक्वेस टू वन अपॉन एफ अफ दी इंटू कैपिटल एक्स, अब पर्टिकुलरली हमारे पास क्या प्रोवाड किया है, कैपिटल एक्स के व एक्स क्या दिया है, हमें, एक्स दिया है, एक्स टू एक्स, अगर एक्स टू एक्स होता है, तो हमें क्या करना है, जहां पर भी डिनामेटर में कैपिटल डी दिख रहा है, वहां पर हम क्या करेंगे, एक्स का कोईबिशन सब्ट्यूट करेंगे, means we have to replace कैपिटल डी आज ए, तो हमें क्या मिलेगा, हमें मिलेगा, 1 upon f of a into e rest to a x, ए जो a होगा, ए a होगा constant value, और एक condition क्या है दोस्तो, अगर जब f of d की जगा आप f of a ले रहे हो, तो आपकी f of a की value non zero आनी चाहिए, ओके, अगर if, मानो f of a आपका zero आ रहा है, तो आप क्या करोगे, तो आपको a क्या करना है, इस step में numerator में x से multiply करना है, और denominator का एक बार differentiation लेना है, और a e rest to a x as it is रहेगा, यह होगा आपका particular integral, again, और step वही करना है, यहाँ पे d को a substitute करना है, condition same रहेगी, that f of a non zero, अगर non zero आ रहा है, आप directly यहाँ पे d की जगा a substitute करो, आपको मिल जाएगा, x upon f dash of a into e rest to a x, अब e rest f dash of a क्या होगी, constant value, it is free from d, यह हो गया, आपका complete solution, तो a procedure कब तक follow करनी है, जब तक आपका denominator completely d से remove नहीं होता है, और denominator से complete d remove नहीं होता है, तब तक a procedure follow करनी है, okay friends, thank you